हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक बयासी की, जो कि पाँच फरवरी के लिए जारी किया गया है। यह कक्षा दस का विज्ञान विषय कार्यपत्रक है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक नाम लिखेंगे। बच्चों, हम आज पुनरावृत्ति कार्य में, यानी कि हमने पुनरावृत्ति कार्य वाली कार्यपत्रक में आज हम पढ़ रहे हैं कार्बन और उसके यौगिक, और आज हम पढ़ेंगे परित्यागत्मक समूह और समजातीय श्रेणी के बारे में इसमें। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आपका पाठ कार्बन और उसके यौगिक और प्रक्रियात्मक समूह। तो प्रक्रियात्मक समूह क्या है? जब हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला में अलग अलग तत्व लग जाएं, जैसे कि हेलोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और या एक से अधिक हाइड्रोजन को प्रस्थापित कर दे, ये जो तत्व हैं बच्चों ये क्या करें, यानी कि हेलोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, ये एक से ज़्यादा हाइड्रोजन को प्रस्थापित कर दे और कार्बन की संयोजकता को संतुष्ट करते हुए ये तत्व लगते चल जाए, तो ऐसी स्थिति में परमाणु परमाणु समय यौगिक को विशिष्ट गुण गुण प्रदान करेगी और वो कहलाएगा प्रक्रियात्मक समूह। बच्चों अब प्रक्रियात्मक समूह कैसा हो सकता है? प्रक्रियात्मक समूह अगर क्लोरीन, ब्रोमीन जैसी वस्तु लगे तो ये क्लोरो या ब्रोमो नाम से हमें दिखाई देगा और इसमें क्लोरीन और ब्रोमीन जुड़ता हुआ है। एल्कोहल लगे तो ओ एच ग्रुप लग जाए, ओ एच लग जाएगा बच्चों। एल्डिहाइड हो तो सी एच ओ लगेगा, कीटोन हो तो सी ओ लगेगा और कार्बोक्सिलिक अम्ल हो तो सी ओ ओ एच, यानी कि श्रेणी में जुड़ता चल जाएगा। अब समजातीय श्रेणी क्या है बच्चों? समजातीय श्रेणी वह कार्बन की श्रृंखला है जिसमें एक ही प्रकार का प्रक्रियात्मक समूह स्थापित हो गया और वो श्रेणी आगे बढ़ती चल जाए। जैसे कि उदाहरण दिया हुआ है अल्कोहल का, यानी कि मिथेनॉल, इथेनॉल, प्रोपेनॉल, इस तरह ये चलता चला जा रहा है बच्चों। और इसमें लगा है ओ एच ग्रुप, यानी क्या अल्कोहल का ग्रुप लगा हुआ है। अब जब समजातीय श्रेणी के उत्तरोत्तर सदस्यों की बात करते हैं तो ये समान सूत्र वाले होते हैं। सी एच टू का अंतर होता है इसमें, चौदह यूनिट द्रव्यमान इकाई का अंतर होता है। भौतिक गुणों में भिन्नता होती है परंतु रासायनिक गुण ज्यादातर समान होते हैं बच्चों। चलिए अब जरा आपके प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, कार्बोक्सिलिक अम्ल के प्रक्रियात्मक समूह का सूत्र लिखिए, तो ये है सी ओ ओ एच। फिर है सी एच ओ, प्रक्रियात्मक समूह वाली समजातीय श्रेणी के प्रथम दो सदस्यों के नाम लिखिए, यानी अल्डिहाइड ग्रुप का आपको नाम लिखना है। तो नाम है इसके सी थ्री एच, एक minute, C three H five C H O और C four H seven C H O. ठीक है बच्चों, ये ये समूह है। प्रश्न नंबर तीन पे आएंगे जब हम, तो निम्नलिखित प्रक्रियात्मक समूह की पहचान कीजिए। प्रक्रियात्मक समूह पहचानना है। पहला है फॉर्मल्डिहाइड, तो इसमें अल्डिहाइड ग्रुप या प्रक्रियात्मक समूह है बच्चों। दूसरा है हमारा एसिटिक एसिड, इसमें कार्बोक्सिलिक अम्ल यानी कार्बोक्सिलिक एसिड प्रक्रियात्मक समूह है। तीसरा है हमारा इथेनॉल, इसमें अल्कोहलिक ग्रुप है बच्चों। और चौथा है हमारा एसीटोन, इसमें कीटोन ग्रुप है बच्चों आखिरी में। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। प्रश्न नंबर चार है सम, उस समजातीय श्रेणी के दूसरे सदस्य का नाम व सूत्र लिखे जिसका सामान्य सूत्र है। क्या है सामान्य सूत्र? C N H two N, तो यहाँ पे आएगा सी टू एच फोर, ये होगा इथाइलिन। ठीक है बच्चों। प्रश्न नंबर पांच है, समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। तो जब एक प्रकारात्मक समूह की एक श्रेणी कार्बन श्रृंखला में जुड़ जाए और वो आगे बढ़ती चली जाए, जैसे कि अल्कोहल का उदाहरण दिया इसने, ऐसी श्रेणी अगर बने तो वो कहलाती है समजातीय श्रेणी बच्चों। चलिए अगला देखते हैं। समजातीय श्रेणी के यौगिकों की तीन विशेषता लिखिए। तो यौगिकों की तीन विशेषता क्या है बच्चों? सी एच टू का अंतर होगा, चौदह यूनिट द्रव्यमान होगा, सामान्य सूत्र, समान सूत्र, सामान्य सूत्र समान होगा और भौतिक गुणधर्म में भिन्नता आती है परंतु रासायनिक गुणधर्म समान होंगे। चलिए बच्चों अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर सात है कि C three H six, C four H eight तथा सी फाइव एच टेन यानी कि प्रोपेन वाली ये सीरीज चल रही है पूरी पूरी समजातीय श्रेणी में आते हैं। तो ये क्या कह रहा है कि इतने और इतने का गलनांक की अपेक्षा उच्च क्यों है? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हाइड्रोजन और कार्बन की संख्या दोनों हर बार बढ़ रही है बच्चों। पहले जब शुरुआत की हमने ये कितनी थी, इतनी, प्रोपेन में इतनी, ब्यूटेन में, फिर आगे बढ़ती चली गई। इसी वजह से जैसे जैसे कार्बन और हाइड्रोजन की संख्या बढ़ रही है तो क्वथनांक और गलनांक उच्च, उच्च होता जा रहा है। अब तीनों यौगिकों को बढ़ते हुए क्वथनांक के क्रम में लिखें, तो बढ़ते हुए क्रम में जब लिखेंगे हम तो सबसे पहले आएगा ये, उससे ज़्यादा होगा ये, और आखिरी में होगा सी फाइव एच टेन। ठीक है बच्चों। अच्छा, अब है प्रश्न नंबर आठ, कीटोन समजात श्रेणी के पहले सदस्य का आणविक तथा संरचनात्मक समूह लिखिए। तो ये कुछ ऐसा होगा, ये कुछ ऐसा बनेगा बच्चों। ठीक है, तो बच्चों ये होगी आपकी Worksheet कंप्लीट, और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.